दोस्तो UIDI के OPCL Twitter handle से अभी recently में एक tweet किया गया है और इस tweet में साप साप बताया गया है कि अब आप अपने आधार कार्ड को अपने face scan करवा के भी आसानी से download कर सकते हैं इस tweet में कुछ interactions देवे हैं इन interactions को follow करके आप किस परकार face scan करवा के अपने आधार कार्ड को download कर सकते हैं तो दोस्तो आप वीडियो में लगतार बने रहे हम चलते हैं उस tweet की तरफ और उस tweet को एक बार read करते हैं और फिर try करते हैं कि किस परकार आप अपने आधार कार्ड को face scan करवा के आसानी से download कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो सुरू करते हैं और वीडियो और information अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक like and channel को दोस्तो जुरूर subscribe कर लेना तो चलिए दोस्तो वीडियो सुरू करते हैं तो दोस्तो UIDAI यानि आधार की हम official twitter handle पर आचुके हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी recently में 3 गंटे पहले यहाँ पर UID की तरब से एक tweet करके बताया गया है जिसमें साप साप लिखा गया है face authentication residential are now using आधार face authentication feature by download this UIDAI RD app which can be under version आधार authentication app in like schemes यानि इसके अंदर साप साप बताया गया है कि अब आप यहाँ पर आधार face RD app की मदद से आप अपने आधार card को face scan करके आसानी से download कर सकते हैं और साथी साथ आप किस परकार अपने face scan करवा के अपने आधार card को download कर सकते हैं इसका interactions का एक वीडियो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसके अंदर साप साप बताया गया है तो हम इस वीडियो को यहाँ पर प्ले करते हैं और देखते हैं कि इस वीडियो के अंदर हमें क्या बताया गया है तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं UID intro face authentication, face authentication के अंदर आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर face scan करके आधार card download कर सकते हैं इसके अंदर साप साप लिखा हुआ है face authentication now, now residence can authentication using UID face auto rd app यानि कि आपको UID face auto rd app को install करना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यह एप आपको Play Store से डाउनलोड करना है और आपको कुछ इस परकारती एप्लिकेशन दिखाई देगी आप यहाँ पर देख सकते हैं इस एप्लिकेशन की जो डाउनलोडर है वो 100K Plus है आपको अपने Mobile के Play Store में आना है और Play Store में आने के बाद में सिंपली आपको टाइप करना है आदार Face RD आप आदार Face RD टाइप करके जैसे ही सर्च करोगे तो आपके सामने यह वाली एप्लिकेशन ओपन हो जाएगी इस वाली एप्लिकेशन को ओपन करने के बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं इस एप्लिकेशन में कुछ interactions दिए वे हैं कि आपको अपने Face को किस परकार scan करवाना है तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं बताया गया है कि आपका जो scan है उस पर proper lighting होनी चाहिए और आपका जो face है वो अच्छे से यहाँ पर camera में आना चाहिए और camera में आने के बाद में आप यहाँ पर आसान इसे अपने आदार कार को download कर सकते हैं ना ही तो आपके face पर किसी भी परकार की चाया होनी चाहिए और ना ही आपका face one side होना चाहिए कहीं तिर्चा होना चाहिए आपका face बिल्कुल सीधा और बिल्कुल lighting भी होना चाहिए जब आपका face आप scan कर वा लोगे तो इसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपका face scan हो जाता है तो यहाँ पर आपका आदार कार डाउमलोड हो जाएगा और अगर आपका face scan नहीं होता है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं no face scanning detect यहाँ पर लिखा हुआ आ जा तो नीचे comment section में comment लिख के जरूर बता है कि किस-किस के mobile में ये application open हो रही है और open करके एक बार जरूर से इस application को try करें आप थोड़ा wait कर लीजिए एक दो दिन में इस application को अच्छे से work करने लग जाएगी तो ये application open होने लग जाएगी और फिर आप आसानी से अपने face को scan करवा तो आपको मैं एक और वीडियो प्रवाइड करवा दूंगा तो दोस्तो आज की इस वीडियो में इतनी ही information देनी थी information कैसे लेगी comment section में लिख कर बता ही तो दोस्तो मिलते हैं ऐसे किसी नए helpful वीडियो के साथ में अब एक लिए जय हिंद जय बारत